बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम एक्सरसाइज फाइव पॉइंट वन को डिस्कस करेंगे। फाइव पॉइंट वन में क्वेश्चन नंबर फोर गिवन है, find the L C M by division method. यहाँ पर आपको फॉर्मूला नज़र आ रहा है, यहाँ पर लिखा है H C F multiply by L C M is equal to, यहाँ पर फर्स्ट एक्सप्रेशन है मल्टीप्लाई बाय सेकंड एक्सप्रेशन। ये आप फॉर्मूला यूज़ करेंगे। ये फॉर्मूले में अगर हम देखें तो हमने फाइंड करना है LCM. अब यहाँ आपने LCM फाइंड करना है तो आप एच सी एफ को यहाँ क्रॉस में डिवाइड कर दें। अब यहाँ पर पी एक्स रिप्रेजेंट कर रहा है फर्स्ट पॉलिनोमियल को और क्यू एक्स रिप्रेजेंट कर रहा है सेकंड पॉलिनोमियल को। क्वेश्चन वन हमें गिवन है, यहाँ पर आपके पास देखें x square minus twenty five x plus hundred, ये फर्स्ट एक्सप्रेशन गिवन है और x square minus x minus twenty ये आपको सेकंड एक्सप्रेशन गिवन है गिवन है। इसमें हमें LCM फाइंड आउट करने के लिए इस फॉर्मूले को यूज़ करना है। अब इसमें हम पी एक्स भी मालूम है, क्यू एक्स भी मालूम है, लेकिन हमें एच सी एफ नहीं मालूम, तो हम इसमें फ़र्स्ट कैलकुलेट करेंगे एच सी एफ। यहाँ हम first term x square divisor and dividend दोनों में एक्स स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर को एक्स स्क्वायर से डिवाइड करेंगे, रिजल्ट आएगा वन, और फिर हम यहाँ पे वन से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे डिवाइज़र को, तो यहाँ रिजल्ट आ जाएगा x square minus twenty five x and plus hundred, then sign change minus and plus और माइनस प्लस माइनस, ये सब्ट्रैक्ट कैंसिल हो गया एंड ट्वेंटी फाइव में से वन माइनस किया तो रिज़ल्ट आ गया प्लस ट्वेंटी फोर एक्स, क्योंकि हम ट्वेंटी फाइव के साथ इस साइन को कंसिडर कर रहे हैं, and then minus minus plus and यहाँ पे आंसर आ जाएगा माइनस वन ट्वेंटी। अब आप दोनों में कॉमन देखें कि आपको लिखा हुआ नज़र आ रहा है ट्वेंटी फोर, तो ब्रैकेट में आ जाएगा एक्स माइनस फाइव, क्योंकि twenty four multiply by x twenty four x and twenty four multiply by five one twenty. अब आप इसमें से ट्वेंटी फोर को नहीं लिखेंगे बल्कि एक्स माइनस फाइव को कंसिडर करेंगे, इसको आप ट्वेंटी फोर को कंसिडर नहीं करेंगे एंड अगेन डिवाइड करेंगे। अगेन जब आप डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर आप लिखेंगे एक्स माइनस फाइव और यहाँ पर आप लिख देंगे x square minus twenty five x and plus hundred.
अब आपने अगेन इसको डिवाइड करना है, तो आपने एक्स स्क्वायर को जब एक्स से डिवाइड किया तो रिज़ल्ट आया एक्स, और इस एक्स से आपने पूरी ब्रैकेट को मल्टीप्लाई कर देना है। X multiply by x minus five, x multiply by x, x square, x multiply by five minus five x. तो आप यहाँ लिख देंगे x square minus five x. फिर आपने साइन चेंज किया और फिर आपने इसको माइनस किया, ये कैंसिल हो गया। ट्वेंटी फाइव में से फाइव माइनस किए, minus twenty x and plus hundred. Again आपने डिवाइड कर देना है। उससे पहले आप इसमें से कॉमन ले लें। अगर आप देखें तो कॉमन लिख सकते हैं हम माइनस ट्वेंटी, तो ब्रैकेट में आ जाएगा एक्स और फिर यहाँ पे आ जाएगा माइनस फाइव, क्योंकि minus minus plus and twenty five ज़ा हंड्रेड। अब आपने इस ट्वेंटी को नहीं लेना, बल्कि आपने इस एक्स माइनस फाइव से डिवाइड करना है। जब आपने एक्स माइनस फाइव एक्स को एक्स से डिवाइड किया, रिज़ल्ट आया वन, और वन से जब मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पे आ जाएगा एक्स माइनस फाइव। फिर आपने सब्ट्रैक्ट कर दिया तो यहाँ पर ये पूरा कैंसिल हो गया, रिज़ल्ट में कुछ नहीं रहा। तो अब आपके पास यहाँ पर एच सी एफ आ गया। एच सी एफ होता है जो कंप्लीट डिवाइड कर दे, तो एच सी एफ आ गया आपके पास एक्स माइनस फाइव। अब हमने फॉर्मूला यूज़ करना है, L C M is equal to polynomial of x multiply polynomial of first expression multiply by polynomials of second expression. इन दोनों को जब मल्टीप्लाई किया तो ये फर्स्ट आपको गिवन था, सेकंड, और एच सी एफ हमने फाइंड किया एक्स माइनस फाइव, तो यहाँ हम डिवाइड में लिख देंगे। फॉर्मूले में हमने वैल्यूज़ पुट कर दी हैं। यहाँ हम डिवाइड करेंगे एच सी एफ को फर्स्ट एक्सप्रेशन के साथ, तो हम यहाँ पर लिखेंगे, हमने लिखा यहाँ पर फर्स्ट एक्सप्रेशन आपको given x square minus twenty five x and plus hundred, और आपने यहाँ पे लिख दिया एक्स माइनस फाइव। जब आपने इसको डिवाइड किया तो एक्स स्क्वायर को एक्स से डिवाइड किया, रिजल्ट आया एक्स, और जब एक्स एक्स माइनस फाइव से मल्टीप्लाई होगा तो रिजल्ट आ जाएगा x square minus five x. Sign change कर देंगे आप तो रिजल्ट में आएगा minus twenty x plus hundred. Again फिर आप डिवाइड करेंगे एक माइनस ट्वेंटी एक्स को एक्स के साथ तो रिज़ल्ट आएगा माइनस ट्वेंटी, और आपने जब माइनस ट्वेंटी को एक्स के साथ मल्टीप्लाई किया तो minus twenty x and five को जब आपने ट्वेंटी से मल्टीप्लाई किया तो minus minus plus and five multiply by twenty आ जाएगा हंड्रेड। साइन चेंज किया आपने, ये भी कैंसिल ये भी कैंसिल, रिजल्ट में यहाँ कुछ नहीं आएगा। तो आपने यहाँ पे दो एक्सप्रेशंस को दो एक्सप्रेशन को डिवाइड करके रिजल्ट निकाल लिया। अब आपने निकालना था L C M, तो आपने यहाँ पे लिखा एक्स माइनस ट्वेंटी एंड फिर लिखा आपने multiply by x square minus x minus twenty. अब आपने इन दोनों ब्रैकेट्स को सॉल्व करना है तो फाइनल आपका आंसर आ जाएगा।
आपने यहाँ पे मिडिल टर्म को ब्रेक किया, यानी फाइव एक्स में से फोर एक्स को माइनस करेंगे, रिजल्ट आएगा x and five multiply by four बन जाएगा माइनस ट्वेंटी, और एक्स स्क्वायर को जब ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो बन जाएगा माइनस ट्वेंटी एक्स। जब मिडिल टर्म ब्रेक कर लिया, अब इसको सिंप्लीफाई कर लें, यानी आपने लिखा एक्स माइनस ट्वेंटी, अब आपने ब्रैकेट बनाया और यहाँ पे एक्स कॉमन लिया, ब्रैकेट में आया एक्स माइनस फाइव, फिर आपने इन दोनों में से कॉमन लेना है तो आपने लिखा प्लस, फिर लिखा फोर एंड फिर लिखा एक्स और माइनस और फिर फाइव, क्योंकि फोर मल्टीप्लाई बाय फाइव बनता है ट्वेंटी। अब आपने नेक्स्ट स्टेप में लिखा एक्स माइनस ट्वेंटी, फिर आपने इन दोनों ब्रैकेट्स में x minus five x minus five common है तो आपने लिखा एक्स माइनस फाइव, फिर आपने यहाँ पे लिखा एक्स प्लस फोर, तो ये आपका L C M आ गया।